हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में बिहार एसएससी इंटर लेवल भर्ती एवं bihar amin भर्ती के बारे में बात करने वाले हैं कि ये दोनों भर्ती आखिर कब तक कंप्लीट होगी, यानी कि इन दोनों भर्ती की पूरी प्रक्रिया कब तक कंप्लीट कराकर ज्वाइनिंग करा ली जाएगी, क्योंकि इससे जुड़ी अपडेट आई है। अपडेट के अनुसार ही आप लोगों को बताने वाले हैं कि बिहार एसएससी का इंटर लेवल भर्ती और बिहार का अमीन भर्ती, ये दोनों भर्ती कब तक कंप्लीट करा ली जाएगी, इसलिए आप लोग वीडियो को पूरा अवश्य देखिएगा। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आज के न्यूज़पेपर में इसके बारे में पूरी जानकारी दी गई है, जिसमें कहा गया है कि नवंबर के अंत तक चार सौ नवासी राजस्व कर्मचारी हल्का में करेंगे ज्वाइन। इसी अपडेट में आपके बिहार एसएससी इंटर लेवल भर्ती एवं bihar amin भर्ती से जुड़ा भी अपडेट दिया गया है, इसलिए आप लोग वीडियो को पूरा अवश्य देखिएगा। तो भूमि सुधार एवं राजस्व विभाग मंत्री रामसूरत राय का कहना है कि नवंबर महीने के अंतिम सप्ताह तक राजस्व कर्मचारी योगदान करेंगे। सत्रह सौ सड़सठ अंचल अमीन की बहाली का प्रक्रिया अंतिम चरण में है। सूबे के पाँच सौ चौंतीस अंचलों में से चार सौ इकतालीस में मॉडर्न अभिलेखागार बनकर तैयार है। इसका उद्घाटन जल्द होगा। जमीन मालिक को सभी तरह के कागजात ऑनलाइन और मैनुअल मिलेगा। उसके बाद आप लोग देखिए बिहार एसएससी इंटर लेवल भर्ती एवं bihar amin भर्ती से जुड़ा अपडेट दिया गया, जिसमें कहा जा रहा है कि दाखिल खारिज व लगान रसीद के लिए दौड़ लगा रहे लोगों के लिए राहत देने वाली खबर है। इसी महीने नवंबर अंतिम सप्ताह तक चार सौ नवासी राजस्व कर्मचारी हल्का में ज्वाइन करेंगे। राजस्व व भूमि सुधार विभाग सूबे में अगले साल तक मार्च तक तैंतालीस सौ तिरपन राजस्व कर्मचारी, ये तैंतालीस सौ तिरपन राजस्व कर्मचारी जिसकी बहाली बिहार एसएससी के द्वारा चल रही है, सत्रह सौ सड़सठ अंचल अमीन व अड़तीस सौ तिरासी डाटा ऑपरेटर को बहाल करेगा। तो यहाँ साफ साफ कहा गया है कि अगले साल मार्च तक यानी कि दो हज़ार बाईस के मार्च तक बिहार एसएससी के द्वारा जो तैंतालीस सौ तिरपन राजस्व कर्मचारी की बहाली चल रही है और bihar amin के सत्रह सौ सड़सठ पदों पर भर्ती चल रही है, ये दोनों भर्ती अगले साल मार्च तक कंप्लीट कराई जाएगी। तो ये बिहार एसएससी एवं bihar amin कैंडिडेट के लिए बुरी खबर है। इससे साफ होता है कि अब आपके काउंसलिंग में भी डिले किया जाएगा, अब आपका काउंसलिंग इससे लेट हो सकता है। तो bihar amin एवं बिहार एसएससी भर्ती से जुड़ी जैसे ही कोई और लेटेस्ट अपडेट आएगी हम आपको वीडियो के माध्यम से जानकारी दे देंगे। इसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छा वीडियो को लाइक और शेयर करें। आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आप लोगों का धन्यवाद।